इस अधियों से आज से नहीं दस जार साल से बलकि जो महादेव जो है लगवाग 15-20 साल से पहले से हैं और उनका पुजा होता है तो हिंदू राष्ट तो है ही और हिंदू धर्म की बात में कर रहा हूं कि राष्ट की पहले ही आप समझ लो ने धर्म तो है ही जो हमारा जो हिं नहीं है लेकिन यह है कि सब्षेटिश सम्मुझान से चलेगा कि बाबा से चलेगा सविदान से मैं तो नहीं मानता किसी बाबा से चले क्योंकि सब्स्तिन अबले नहीं हमारे में पूछते हैं उनका इसा नहीं है लेकि सम्मेदान से चलना का सम्मान होना चाहिए लेकि हिंदु में होता है कि सब समाते हैं एक चाहर वेद के नाम बताइए है सांवेद अथरबेद याजोय याद नहीं Feel आप बताए है सामबेद अथरबेद याजोरबेद Sultan तो मेरा यह आप से सवाल है कि इस देश में हिंदू और हिंदुत्य की इन इस यह आट सालों में आजके बहुत खत्रे में यहां पहले क्या था कि अत्याचार होते थे ने वो बोलते नहीं थे आपने आप सहलेते थे दयान कुछ सरकारे जी सपोट नहीं कर रही थी लेकिन हम क्या है कि हम बोलते हैं कि मेरे साथ गलत क्यों कर रहे हो जैसे मालों कोई जूलुस निकाले गौर अच्छक के नाम पे लोगों को माई डालना और सुनो सान बीजेपी का सांसद होके कहना कि चाकू की तलवार तेज रखो अपने घर में रखो जन संक्या के बारे में बयान देना यह हिंदु धर्म या हिंदु धर्म के माननेताओं वाले लोगों के लिए सूट करता है क्या है सब्सक्राइब तो काने का अपना हर चीज को हम सम्मान देते हैं कनकन में भगवान है हम सब को लेके चलते हैं लेकिन को ऐसा धर्म होता है जो एक ही मतलब अपने को लेके चलेंगे किसी और को छोड़ देंगे तो हमारा हिंदू धर्म में यही है हमें हमें यही सिखाता है को सब को लेके चलन है। और यहां पर कोई इस्चादेश नहीं होता है। बस यह है कि पहले यह था कि हम छूप रहते थे अब यह हो रहे हैं। इस्तर हमारा बोलना यह कटर पंद्र किसी बिधान्मे किसी भी फिजान में नहीं और जिए ऑन जो यह मल़ब मुसलिमी कहते हैं वो कभी हिंदों से मिलके नहीं चलते हिंदु हिंदु सबसे मिलके चलता है गले लगके चलता है बलो कहाम मंदिर में भी जाते हैं गुर्द्वारे में भी जाते हैं मस्टित में भी चले जाते हैं अमाजों कोई दिक्कत नहीं है उनको दिक्कत क्यों है और आपका हिंदू राष्ट के बारे में क्या ख्याल है पहले तो आज श्री गणेश जी की बहुत-बहुत सबको चरणिश पर्स गणेश जी के लिए तो कि भगवान शिव ने एकी बात गई है मेरी पूजा भी बाद में करोगे पहले मेरे पुत्र की करो अगर कल्यान चाते है वो तो तो आज महा श्रीवरात्री है सभी देश के हर प्रतीनिधी को जो इस देश को शामिल है हमारी किसी भी क्रिया में उनको बहुत-बहुत बढ़ाई अब आप प्रशन की थे एक चीज और सर आपको मैं टीवी में देखता हूं उस प्रसनलेटी और इस प्रसनलेटी में उनको आप अच्छे-ची बातों से अवगत कराते हैं आपका बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद आपका लेकिन टीवी में और ऐसे फरक क्या लगता है टीवी में जैसे आधार काड़ होता है कि आधार काड़ में जो आप चीज देखते हैं वह एक्शल में दूसरी चीज होती है वहीआ हां के साथ हो तो अगर और ऐसे ज tough लो पर कि यह चल रही हैं और यह जो आप देखते होंगे जब किसी नेता पर कोई जाकर मढ़ो किसी विवाद में वो फंच जाए कभी कोई चीज हो जाए तो कहता है अरे यह तो हिंदु तो हत्रा है हिंदू के साथ यह एक बाबा पर यह आरोप लगा कि वो कुछ माइंड रीडिंग करते हैं या वो तो उन्होंने हिंदू राष्ट के लिए यग शुरू कर इंट्रनेशनल लेबल पर उनको यह सोचना चाहिए कि कभी भी एक कौम चाहे हिंदू, मुस्लिम, सिख किसाई कभी भी अपने देश को आजाद नहीं करा सकते हैं इसमें सबका योगदान होता है और जब सबका योगदान होता है तो एक हिंदू तुगले के आप क्यों चल रहे हैं इसके लिए हमारी देश की कोई भी शरकार हो कोई पर्टिकलर किसी की बाद मैं नहीं कर रहा हूं कोई भी सरकार हो हर का प्रतिनीश्टिव बनता है कि देश में जितने भी हिंदू, मुस्लिम, सिख किसाई या और भी इंटरनेशनल लेवल पे हैं उन सबका जनता मानती है, 80% मानती, 80% को आप छोड़ा दीजिएगा, जैसे बीजेपी को 20% लोग नहीं मानते, 80% मानते है, वो फेक्ट है, एक बुज़र्ग आदमी जिसने अपने परिवार को छोड़ दिया, आप क्या समझते हैं, उसकी इच्छा नहीं थी क्या, उस चीज में जान हैं कि हिंदू हिंदू का राग जो है, वो देश की छवी को खराब कर रहा है, अगर हाँ, बिलकुल, इसमें 100% ये बात है, मैं इसकी शोर्टी देता हूँ आपको, अगर ये चीज़ चलती रहेगी, तो हमारे देश की बदनामी होगी, अंतर रैश्ट इस तरह, तो आपको हैं यसे इंग्लेंड वाले कहते हैं, हुआरा सूरज नहीं चुपता, कितना-कितनी जगह पर उन्होंने कबज़ा किया हुआ था, उसी परकार हमारे देश को आज advers के लिए, हमारे देश को आज़ित करने के हर कौम ने और सात दिया, तो हिंदू के क्या, आप सब को साथ ल आपका आप बहुत सो क्लिए आप